को आप सब्सक्ता है अजने स्टार्ट हो नए स्टार्ट होने वालव तूर क्लास परफूंदी क्लास भी और जल्दी से जल्दी जाकरm उसको देख लीजै क्यूंकि इससे देल डेलेटटड को थीव्डी नग क्लास भी करां ज़ा चुका है तो theory class करकर के उसके बाद आप लोग objective class किजेगा तो और भी बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोग को समझ में आ जागा ठीके इससे पहले theory class हो रहा था लेकिन बहुत लोग का जो है कहना था कि मैं objective class कराइए तो objective class जो है अब से start हो चुका है तो आप लोग को पता ही होगा कि डेली जो है आठ बजे रात में डेली आठ बजे रात में class से start हो जाती है तो आप लोग डेली रात में आठ बजे देखना नहीं बूलिए आप लोग time से आ करके और जरू जरू class को देखिए और ज्यादा से ज्यादा लोग को जो है वो शेयर कीजिए ठीक है इससे पहले आप लोग को बता दे कि आप लोगों के लिए PDF जो है वो तैयार हो चुका है ठीक है और PDF में previous year question रहने वाला है और क्या रहने वाला है नया जो भी exam syllabus है उसके according ये PDF को तैयार किया गया है ठीक है क्योंकि जो आ PDF में सारा question arrange कर दिया गया है साथ है previous year question है तो previous year question आप सभी को पता है कि कितना जो है वो important है ठीक है question आये तो आप लोगों को question जो है वो नहीं छूटे ठीक है साथ में अगर ये PDF आप लोग लेते हैं तो PDF लेने का फायदा ये होगा कि आप लोगों को test series की भी जरूरत नहीं होगा ठीक है तो PDF इसमें आप लोगों को जो है test की भी सुविधा प्रादान होती है ठीक है क्योंकि इसमें जो है जितना question दिया गया है सब का जो है ये one liner format में नहीं है ये है objective टाइप में साथ में उसका जो है option जो है multiple option जो है दिया गया है जैसे same to same exam में पूछा जाता है same to same वैसा है इसमें दिया गया है तो आप लोग जैसे test देते हैं same वैसा ही test जैसा ही है तो जिससे आप लोगों की practice जो है अच्छे से हो पाएगी और exam में जो है वो आप लोगों का question जो है वो गलत नहीं हो पाएगा क्योंकि पता है कि जो भी permanent vacancy निकालती है तो उसमें उसका जो है negative रहता है और कितना रहता है one by four यानि कि जब आप लोग च्यार question गलत कर दीजेगा तो आप लोगों के जो भी सही question है सही number जो आया हुआ है उसमें से एक number कट जाएगा तो इसलिए आप लोग जो है ध्यान दीजिए और ध्यान से आप लोग जो है वो practice कीजिए तो आप लोगों को जैसा option रहेगा वैसा आप लोगों को सोचने की सोचने की छंता बढ़ेगी और exam में वहाँ पे आप लोगों क में आजाएगा कि किस टाइब का question पूछा जा रहा है किस टाइब पे तो आप लोगों को जो है उससे related question भी दिया गया है लेकिन जब आप लोगो एक pattern समझ में आजाएगा किस type का question पूछा जा रहा है तो आप लोग जब भी अपना book पढ़िएगा ना तो उससे आप लोग उससे relate करके पढ़िएगा तो और ज्यादा question आप लोग का तैयार होगा और इज्जाम में ज्यादा से ज्यादा जो है वो number आप लोग का आप आप आएगा और आप लोग का selection हो पाएगा और एक सीट जो है आपके नाम आएगा और merit list में आपका नाम होगा सोचे कितनी खुशी होगी अगर merit list में आपका नाम होगा ठीक है तो आप लोग को अगर यह PDF लेना है तो आप लोग को एक नंबर दे देते हैं 87 89 29 29 ठीक है यह चंदन सर का नंबर है इस पे आप लोग वाट् जरूर से जरूर लेजीएगा कि कि यह PDF जो है आप लोगों के लिए बहुत ही special होने वाला है आप लोगों के लिए ठीक है कि आप लोगों को यह PDF जो है जुए User 8 जोब दिलाएगी तो ठीक है तो यह PDF जरूर लीजिये साथ में जैसे याप लोग यह PDF लीजिएगा तो आप जतनी सारी जनकाarीया जरुसे जरुड ये पीडियाप पर्चेश कीजिए! और अपना एक सीट जरुड़ रहा वह कंपर्म कीजिए! तो चलिए हम लोग जैसे में कुछ कोश्चन किये हुए थी ठीए पंद्रा नंबर हो गया था अब हम लोग को सोला नंबर कोशचन करना है ठीखे देखी देखे 16 नंबर कोश्चन क्या कहता है कि सरीर में सबसे लंबी मानस पेसी कहां पाया जाता है हम लोग उपर पढ़े हैं सबसे लंबी हड़ी ठीक है तो सबसे लंबी हड़ी कहां पाया राता था जांग में हड़ी ठीक है जांग का जो हड़ी होता है वो सबसे लंबी होती है ठीक है तो उसका नाम क्या था उसका नाम था फीमर ठीक है फीमर जो हड़ी होती है लेकिन यह तो हांपे मन् पेसियो की बात किया जा रहा है कि सब्सक्र लंबी मन् सपेसि जो है वो कहां होती है ठीक है अपसरन फ facto है पीठ में अपसरन भी है बोर में यह फ्टाने क्यारिए अपसरन सी हैron my wondering तो इसको आप लोग यह कर दिए यह तीन अपसर में से आप लोग आंसर बताए कि सबसे लंबी मान्स पेशी कहां होती है तो वह होती है जांग में जांग की जो हड़ी होती है वह तो सबसे लंबी होती ही है साथ में मान्स पेशी या भी उसकी सबसे लंबी होगी ठीक है यहाँ पे 17 नंबर कॉस्टन देख लेते हैं रेटीना कहां होता है ठीक है रेटीना जो एक अंग का क्या है पार्थ है वो कहां पाया जाता है option first है, कान में, option B है, मुख में, option C है, आँख में, option D है, कोई नहीं तो यहाँ पर right answer हो जाएगा आँख में, रेटीना जो होता है, वो आँख में पाया जाता है, ठीक है यहाँ पर देखिए important question है, समाने platelets की जो है, यहाँ पर मान पुछा जा रहा है कि संख्या पुछा जा रहा है, platelets की संख्या कितनी होती है option first है, 10,000 से 40,000, option B है, 1,500,000 से 4,000, option C है, 50,000 से 80,000, option D है, 1,400,000 ठीक है, तो यहाँ पर right answer हो जाएगा, 1,500,000 से 4,000, तक platelets की संख्या होती है, ठीक है, आप लोग याद रखेगा, जो डेंगू होता है, डेंगू भीमारी, ठीक है, तो इस डेंगू में क्या होता है, कि प्लेटलेट्स की संख्या जो है वो घटने लगती है ठीके तो वही प्लेटलेट्स की संख्या जब घटती है तो हमें क्या हो जाता है देंगू बीमारी हो जाता है ठीके चले 19 संबा देख लेते हैं मुत्रवाहिनी किसका भाग है ठीके जो मुत्रवाहिनी होता है वो किस प् यानि जेनाइटल प्रानाली अप्सन भी है पाचन तत्र अप्सन सी है मुत्र प्रानाली अप्सन डी है कोई नहीं तो यहां पे राइट आंसर हो जाएगा अप्सन नमबर सी मुत्र प्रानाली ठीक है मुत्र जो वाहिनी होता है मुत्र वाहिनी किसका भाग है मुत्र प्राना ठीक है, एस्टोमक हो गया, ठीक है, और क्या क्या आता है इसमें, और जितने भी जैसे की पाचन तंत्र में जो जो अंग सहायता करते हैं, ठीक है, वो सब क्या हो गया, पाचन तंत्र का क्या हो जाता है, भाग हो जाता है, मुख हो गया, ठीक है, उसो फेगस हो गया, छोटी यात बड़ी यात ये सब क्या है पाचन तंत्र की क्या है भाग है वैसे ही जो मुत्र वाहिनी होती है ठीक है मुत्र वाहिनी मेल और फिमिल दूनों में पाजाता आपको पता है तो जो मुत्र वाहिनी होता है वो मुत्र परानारी का क्या है एक भाग है ठीक है चलिए 20 नंबर हम लोग question देख लेते हैं girl bladder stone के operation का क्या नाम है girl bladder यानि कि पितासा ठीक है पितासा में जब stone हो जाता है यानि कि पत्थरी हो जाता है तो उसको क्या किया जाता है operation के माध्यम से उसको निकाला जाता है तो उस operation को हम लोग क्या बोलते हैं जैसे कि यहाँ पर फ्रीमेल जू होती है कि उस को जो फैलूपियन टीव को ऐलग किया जाता है ताकि जो है यह वह प्रोल्पन से न मिल पाया एंडाव फटिलाइजेशन नक रोका जा सके Prom हम लोग क्या करें टीूघ तो मैल वे मिल होते है उसको वैसट्रीं करते से जो उस आप्रेशन को क्या बोलते हैं टीवक्टम वैसे यहां पे पूछा जा रहा है कि गर्ल ब्लडर में जब एस्टोन हो जाता है तो एस्टोन को आप्रेशन के माध्यम से जो निकाला जाता है उस आप्रेशन को हम लोग क्या बोलेंगे अप्शन फर्स्ट है कोले सिस्टेक टोमी अप्शन बी है सिस्टेक टोमी अप्शन सी है कोले कोलेक टोमी अप्शन डी है कोई नहीं तो राइट आंसर यहां पे हो जाएगा कोले सिस्टेक टोमी गर्ल ब्लाडर में जब एस्टोन हो जाता है तो उसके अप्रेशन को हम लोग क्या बोलेंगे कोले सिस्टे टॉमी याद रखेगा important question है देखिए अगरा question क्या कर रहा है कर्ट रेक्ट आपके किस structure में होता है कर्ट रेक्ट यानि कि यहाँ पर इसको है हिंदी में हम लोग मोतिया बिंद बोलते हैं तो याद रखेगा इसको कटे रख्ट भी बोलते है इसका इंगलिस नाम भी कभी कभी exam में दे देता है तो दोनों आप लोग याद रखिया का confused बिल्कुल भी मत होईएगा तो आख की किस भाग में होता है यह तो अभी आप लोग को पता चल गया होगा ठीके तो देखिए ऐसे easy question को exam में क्या बना जाता है hard बना जाता है है तो कितना easy question जब सब लोग इसका हिंदी जानेंगे तब उसको सोचेंगे कि oh my god यह तो कितना easy question हम लोग exam में छोड़के आ गये हैं तो वैसे ही आप लोग यात अखिएगा option first है cornea, option B है retina, option C है sclera, option D है lens ठीके तो आप सभी को पता है कि जो मोतिया बिंद होता है वो lens में होता है उसी को हम लोग मोतिया बिंद बोलते है मोतिया बिंद का अपरेशन आप लोग कोपता है कि क्या किया जाता हैETH? operation के द्वारह उस परत को जो lens पर zum गया रहता है उस परत को काट करके और फिर क्या किया जआ जाता है निखाल दिया जाता है। ठीक है चलिह यहां पर 22 नंबर न कोस्टन देख लेते हैं बटीब्र विश्ट कॉलम जी सेटों किया 157 कहां जा कि अधिक सफलाल शित्तम का क्या है ये एक स्रOM एक httr सबसे नीचे पाया जाता है तो यहां पे राइट आंसर हो जाएगा नीचे वह नीचे सबसे नीचे पाया सबसे होता है तो इसकी संख्या जो होता है तो इसकी संख्या कितना हो जाता है एक हो जाता है यह देखिये इस पीट भी ठीक है यह पूरा एस्केलेटल सिस्टम है यहां पर यह क्या है यह भर्टिब्रा कॉलूम है ठीक है इसी में यहां पर आप लोग देखे यह वला यह सैक्रम है ठीक है चौड़ा टाइप का आपका जो यहां पर दिखा रहा है वह ही क्या है सैक्रम है याद रखेगा बोन से भी रिलेटर एक benefiting पूछा जाता है ठीक है यह बहना जा सकता है कि यह जैसे कि रेडियस हो गया ठीक है रेडियस बोन जो होता है वो कहां पाया जाता है ठीक है यह हो गया यह कंधह यह श्युटा रहता है उसके बाद क्या आता है यह पर एलबो आता है उसके बाद ये हाथ आता है उसके बाद ये उंगली बना रहता है ठीके तो रेडियस जो होता है यहाँ पे जो अंगुठे की साइड का बाहर वाला जो हिस्सा होता है यहाँ पे आप सभी को पता है हाथ में दो हड़ी पाए रेडियस और अलना तो अंगुठा नहां पर 23 नंबर प्ं! ऍेंोन निशन दर्ध कर जा सबधिया, निशन पर बिलाता है? तो वह ही क्या होता है ऩि Thailand अप्एझिक्स बढ़ता है तो उसका साइज बढ़ने लगता है तो वो पेट में क्या करने लगता है उतहाँ तो आप लोग बताया कि ready पहले हमारे बॉड़ी में क्या रहता था काम रहता था लेकिन अभी इसका काम नहीं आए इसका काम जो है जानवारों में रहता है ठीके इसका काम क्या है कि जो भी हम घास पूसिये सब छो खाते हैं ठीके जो भी सेलूलोज से डिलेटेड होता है ठीक है साग यह सब कुछ तो उसको पचाने में मदद करता है अपेंडिक्स तो अभी हमारे क्या बॉड़ी में इसका जो है यूज खतम हो गया है पहले के जो आदिवासी थे उनमें यह जो है अंग महत्तपुर था लेकिन अभी यह जो अपे अपेंडिक्स वी एक अवसेशी अंग है अवसेशी अंग किसको बोलते हैं जिसका हमारे बॉड़ी में कभी यूज नहीं आता है यानी कि वह नहीं भी रहे तो हमारा काम चल जायगा वह ऐसे फाल्तू का हमारे बॉड़ी में रहता है, जैसे कि बाल ठीके, बाल क्या है, कि पहले जो आदीवासी रहते थे उनमें यूज आदा था, बड़ा बाल रहता था, तो ठंड से बचाती थी, दूप से बचाती थी, कि क्यों उस टाम उनलों के पास घर रहने के लिए नहीं था, नहीं, ओरने के लिए रहता था, तो ठंडी में जो बाल होते थे उनको बहुत ज्यादा क्या होता था मदद मिलता था ठंड से बसने के लिए लेगिन अभी क्या हो गया है इसका यूज हमारे बॉड़ी में खतम हो गया है अभी हम लोग घास कुछ यह सब नहीं खा रहा है तो अपेंडिक्स जब बढ़ता है उसको काट के निकाल भी अगर देंगे हम लोग तो उससे हमारे बॉड़ी में कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा ठीक है चलिए 24 नंबर यहां पर इजी कोस्टन है सभी लोग आंसर बताईएगा कि आई-एम इंजेक्शन का पूरा नाम क्या है ठीक है हम लोग आई-एम इंन्जेक्शन देते हैं तो उसका पूरा नाम क्या है इंट्रामेन, इंट्रामेन, इंसाइड दमेन, इंट्रामस्कुलर तो upright answer क्या हो जागा अफसर नंबर D, इंट्रामस्कुलर आई-एम ठीक है, यहां पर आई-एम नबे डिगरी पे देते आई-एम जो इंजेक्शन ह इसका डिग्री पुछा रहा है तो आप लोग बताईएगा नब्वे डिग्री का मतलब यहां पर पर्पेंडिकुलर यहां पर सीधा ऐसे हो गया ठीके यह मान लीजे कि यह क्या हो जाएगा कि यह बाजो हो गया तो नब्वे डिग्री यानि कि आई-एम जो भी इंजेक्शन देना रहेगा तो यह जो है ऐसे हम लोग सीधा देंगे ठीके यह सीधा हम लोग इंजेक्शन ऐसे देंगे ठीके अगर बहुुत जादा जो पतला लोग होगा तो थोड़ा सा हम लोग जो है ऐसे नीचे करके हम लोग दे सकते हैं ठीके ठोड़ा सा नीचे करके ऐसे दे सकते हैं बहुत ज़ादा अगर मसल्स जो है उसके में कम है तो ठीके लेकिन अगर आप लोग को डिगरी पूछे तो आप लोग 90 डिगरी ही आंसर दीजीएगा चले पच्सीज नमबर देख लेते हैं सबसे लंबा बोनिनबड यानि सबसे लंबा जो है बोन हड़ी जु है सरीर में कहां पाया जाता है ठीक है है श्रीघर अप्शन पी एंशर क्या होड़ाइगा फिमर जो होता है हमारे बड़ी में सबसे लंबी हटी होती है और जांग में पाया जाता है ठीके और अलना बतायेगा अभी थोड़ा देर पहले बतायते कि अल्ला जो है हमारे बोडी में कहां पाया जाता है कि संग में पाया जाता है सभी का आंसर आना चाहिए ठीक है चलिए 26 नंबर कोस्टन हम लोग देख लेते हैं 26 नंबर कोस्टन क्या करता है कि सबसे लंबा मॉसल्स ठीक है तो सर्टोरियस जो मसल्स है यह सबसे लंबा जो है मसल्स होता है और यह कहां पाया जाता है जांग की हड़ी में ठीक है जो जांग की हड़ी होती है उसी को यह कभर की रहती है तो यह जांग में पाया जाने वाला जो सर्टोरियस मसल्स होता है यह सबसे लंबा मसल्स होता है, मसल्स याद रखिएगा, important है कि सबसे लंबी मसल्स सर्टोरियस, ठीक है, एक जाम में पूछा गया question है, देखिए यहाँ पर फिर से important question है, ठीक है, काटने वाले दाथ, यानि कि किस दाथ से हम लोग कोई भी चीज को काटते हैं, ठीक है, हमारा जो दाथ है, सब दाथ का अलग अलग काम होता है, आप सभी को कभी अप लोग फिर कीजिएगा, कि जब हम लोग चाबाते हैं, तो किस दाथ से चाबाते हैं, आगे वाले दाथ से चाबाते हैं, कभी नहीं, आगे वाले दाथ से क्या करते हैं, हम लोग काटते हैं, जो है नुकीला जो एक दात होता है अभी अब लोग पीगर के माध्यम से पढ़ेंगे सारा कुछ पढ़ेंगे ठीक है तो अभी फिलहाल बताए काटने वाला दात का नाम क्या होता है कोई नहीं कि इसका इंगलिस में इंसाइजर भी बोलते हैं इंसाइजर इंसाइजर तो इसका हिंदी और इंगलिस दोनों याद रखेगा दोनों ही एक्जाम में दे देता है तो incisor जो आगे वाला ऐसे दात होता है चलिए आप लोग को figure में दिखा रहते हैं ये देखिए incisor दात ठीके ये जो चार हड़ी बोल रहे हैं दात उपर भी ये चार सेम ही होता है ठीके नीचे जैसा सेम दात होता है वैसे ही उपर भी दात होता है तो यह जो four होना यहां पर यही इंसाइजर है इसी से हम लोग आप लोग को जो है अब ध्यान दिजिएगा कि कैसे काटते हैं आगे वाले दाइश से ठीक है ऊपर four होता है और नीचे चाइश तोठ एससाइजरो दाइश की संख्या कितना हो गया चार हो गया ठीक है उपर चार नीचे चार आठ टोटल हो गया चलिए 28 नमबर हम लोग पॉस्चन देख लेते हैं ग्लुकोज मेटाबोलिज में किस हार्मोन से होता है ठीक है ग्लुकोज का जो मांत्रा होता है कौन यहन्जित करता है अप्षन फर्स है थायरोक्सिन अप्षन भी है इंसुलिन अप्षन सी है रोत अप्षन डी है कोई नहीं तो आप सभी को पता है इंसुलिन जो हर्मोन होता है वही ग्लुकोज की मात्रा को कंट्रोल करता है ठीक है इंसुलेन हार्मोन का अधीक और कम होना ही क्या हो जाता है? हम लोगो providing Isle हो जाता है ठीक है इंसुलीन की जब मात्रा कम हमारे बोडि में स्रावित होता है तो क्या होता है कि वो ग्लुकोज की मात्रा को कंट्रोल नहीं कर पाता है जिससे क्या होता है कि ग्लुकोज की मात्रा बढ़ जाती है जिसे हमें डाइबिटीज हो जाती है जिसे हम लोग चीनि WC में कौन सा сेल सबसे ज़्यादा पाए जाता है यहीं WC में सबसे ज़्यादा जो कोशिका होती है वो कौन सी है अप्सन 1 लिंफोसाइट अप्सन B hat मोनोसाइट अप्सन C hat न्यूट्रोफील अप्सन D कोई नहीं तो राइट अंसर क्या हो जाओतागा नीट्रोफिल ठीक है नीट्रोफिल जो होता है WBC में सबसे ज़्यादा पाया जाता है WBC का फुल फॉर्म होता है वाइट ब्लोड सेल वाइट ब्लोड सेल ठीक है वाइट ब्लोड सेल में सबसे ज़्यादा जो पाया जाता है वो नीट्रोफिल पाया जाता है WBC क्या करता है, हमारे शरी में रोग पर्ती, रोधा च्छमता क्या करता है बढ़ हाता है Monocyte जो होता है WBC में सबसे छोटी कोशिका होती है और lymphocyte होता है ये भी क्या पाया जाता है WBC में ही पाई जाता है देखिए 30 नंबर कोश्चन आ गया कि 30 नंबर कोश्चन क्या कहता है कि गलाइको सूरिया का अर्थ क्या है ठीक है गलाइको सूरिया एक क्या है मेडिकल टर्प है जैसे कि हम लोग क्या बोलते हैं कि अगर जैसे कि ओली गोरिया हो गया ठीक है तो वैसे ही एक है गलाइको सूरिया ठीक है इसका अर्थ क्या होता है जैसे कि फॉस्ट अप्शन है पीत अप्शन भी है मुत्र में सरकरा अप्शन सी है ला तो यहां पे राइट अंसर हो जागा अप्शन नंबर भी देखिए इसमें होता क्या है कि जब मुत्र में क्या हो जाता है कि सरकरा की मातरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसको हम लोग गलाइकोसूरिया बोलते हैं देखिए क्या होता है कि जब बलड में बहुत ज़्यादा मातरा में क्या हो जाता है ग्लुकोज की मातरा बढ़ जाती है तो ग्लुकोज की मातरा बढ़ जाती है तो क्या करता है कि जैसे कि हमारे सरीर में जो ग्लुकोज की अगर अधिक मातरा रहती है तो जो कीडिनी होता है ठीक है कीडिनी जिसको हिंदी में हम लोग गुर्दा भी बोलते है ठीक है तो वो क् लोगते हैं तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं ग्लाइकोसुरिया हो गये मुत्रे में सरकरा की मात्रा जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो आप लोग चाहते हैं कि इस पीडियोफ को लिखना नहीं पड़े ठीक है, लिखने से बचना है और फिर जो भी आप लोगों के सामने जो भी एक्जाम हुआ है, जैसे हाल ही बीटियोफ सी दौसर या साथ सो नौव एनेम का एक्जाम हुआ है, या फिर आथ हजार आथ सो जो एक्जाम हुआ था कंटेक्ट पर या फिर 865 का एक्जाम हुआ था, सारा का एक्जाम का जितना भी कोस्चन आप लोगों को एक सांथ देखना है, ठीके, उस कोस्चन को एनलाइसिस करना है, तो आप लोग ये पीडियोफ ले लिजिए, ठीके, इस पीडियोफ में आप लोगो 4000 प्लस कोस्चन और उसमें रहेगा प्रीबियास येर कोस्चन यानि पिछला जितना भी एनम का एक्जाम हुआ है, सारा कोस्चन रहने वाला है, इसमें सारे सिफ्ट का कोस्चन रहने वाला है, और प्लस जो भी इससे रिलेटेड धूबियाई कोस्चन बन सकता वो सारा कोश्चन आप लोग के सामने इसमें रहेगा जिससे आप लोग खुद भी एनलाइसिस कर पाएंगे खुद से भी समझ पाएंगे कि किस टाइब का कोश्चन जो है वो पूछा जा रहा है किस टाइब का कोश्चन पूछा जा सकता है ठीक है जो भी इंपोर्टेंट को community health nursing और primary health यह सारा जो है आप लोग के सामने जितना की question है सारा कुछ रहने वारा है ठीक है और सारा important जितना भी question है सारा रहेगा आप लोग को लिखने की जरूरत नहीं है सारा एक PDF में मिल जाए रहा है इस PDF को अब आप लोग के मन में आना आ रहा होगा कि यह PDF कैसे ले तो य लिख रहा है यह WhatsApp नमबर चंदम सरका है यह WhatsApp नमबर आप लोग जो है screenshot ले लीजिए और अपने जो है mobile में save कर लीजिए और फिर इस पर WhatsApp की जरूरत चाहिए तो आप लोगों को यह PDF WhatsApp पे मिल जाएगा ठीक है बहुत ही important यह PDF है आप लोग के सामने जो भी exam में वेकेंसी आन वाली है ठीक है वो वेकेंसी में इस PDF से आप लोग 100% स्योर रहें कि इस PDF से ही question आने वाला है क्योंकि अभी तक जितना भी exam हुआ है सारे exam का इसमें राने वाला है previous year question plus उससे related जितना भी important question है सारा कुछ include किया गया है ठीक है और वो PDF जो है इसमें आप लोग को YouTube पढ़ाया भी जाएगा और जो भी एक special key point है उसको आप लोग को मिलेगा एक WhatsApp ग्रूप में जैसे ही आप लोग यह PDF पर्चेज किजिएगा आप लोगों को एक WhatsApp ग्रूप में add कर दिया जाएगा और उस जो ग्रूप है उस ग्रूप में आप लोगों को जो भी PDF लेंगे किवल वही रह लोगों को जो भी डाउट है वो क्लियर हो पाएगा ठीक है जो भी डाउट है वो आप लोग कुछ भी सकते हैं ग्रास का सार अपडेट उसमें मिल जायेगा ठीक है जितनी भी परसानी है आप लोग वहां से सेर कर सकते हैं यह WhatsApp नमबर आप लोग जो है WhatsApp नमबर सेफ कर किजिए यह WhatsApp नमबर है WhatsApp नमबर पर तुरंत ही मैसेज किजिए चलिए अब हम लोग देखते हैं अगला कुस्चिन